Hey guys, welcome back to another video. तो गाइस यार आज का जो वीडियो होने वाला है वो थोड़ा सा स्पेशल होने वाला है। मेनली गाइस आज का जो वीडियो है वो है Drone के ऊपर। गाइस Drone चलाना किसको पसंद नहीं है, Drone बनाना किसको पसंद नहीं है। सभी चाहते हैं कि हम भी Drone बनाएं, हम भी Drone उड़ाएं अच्छे तरीके से। तो गाइस उसमें जो है काफ़ी सारे कंपोनेंट्स यूज़ किए जाते हैं। तो इस वीडियो में गाइस मैं आप सभी को काफ़ी सारे कंपोनेंट्स के बारे में बताने वाला हूं। और साथ ही साथ गाइस आप सभी की ये भी डिमांड है कि भाई आप जो है अपनी वेबसाइट के ऊपर जो है Drone के पार्ट्स लेके आओ। तो गाइज यार उनको भी हम जल्दी से लेके आने वाले हैं पार्ट्स को, और काफ़ी ज़्यादा सस्ते प्राइस होंगे कंपेयर टू अमेजोन, फ्लिपकार्ट, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा उनके जो है प्राइस रखे हुए हैं तो सभी अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए हम जो है अपनी वेबसाइट के ऊपर लेके आने वाले हैं। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और साथ ही साथ गाइज आपको हमारी वेबसाइट है उसको विजिट करना पड़ेगा, क्योंकि हमारी वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डायरेक्ट जाके आप जो है उसको विजिट कर सकते हैं। तो चलो यार अब जो है एक एक करके हम पार्ट्स के बारे में जान लेते हैं कि आखिर कौन कौन से पार्ट हम जो है इसमें यूज़ करते हैं Drone बनाने में। तो गाइस यार चलिए सबसे पहला जो हमारा ये कंपोनेंट है ये होने वाला है गाइस हमारा Drone का फ्रेम। गाइस ये जो फ्रेम है ये ऑलरेडी बना बनाया भी मिलता है और आप जो है इसको घर पे भी बना सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। पर गाइस उसमें जो है बैलेंस अच्छी तरीके से नहीं बन पाता है और Drone का मेन पर्पज़ यही होता है कि बैलेंस को कंट्रोल करना, मतलब अच्छे तरीके से चलाना। अगर आपको गाइज फ्रेम अच्छी तरीके से आता है बनाना तो आप बना सकते हैं, वरना इसको भी आप परचेज कर सकते हैं। तो चलो गाइज नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में बात करते हैं अब। तो गाइज नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट है गाइज हमारा यहाँ पे BLDC motor. Guys इसमें जो है नॉर्मल मोटर यूज नहीं की जाती है, BLDC motor guys इसलिए यूज की जाती है, ये थोड़ी सी कॉस्टली भी होती है गाइज, लेकिन ये जो है इसलिए यूज की जाती है क्योंकि इसमें जो है काफ़ी हाई स्पीड होती है, Drone को ईजिली जो है ये उड़ाने में कामयाब रहती है मोटर। तो इसलिए जो है गाइज इस मोटर को ज़्यादातर यूज़ यहाँ पे किया जाता है। तो चलिए गाइज नेक्स्ट कंपोनेंट की बात करते हैं हम यहाँ पे। नेक्स्ट है हमारे पास गाइज ये प्रोपेलर्स, जिसको आप पंखड़ी बोलते हैं। गाइज ये जो है चार यूज़ की जाती है उसमें, लेकिन गाइज यहाँ पे जो है दो एक तरह की देखने के लिए मिलती है, दो एक तरह की देखने के लिए मिलती है। दो इसमें जो है क्लॉकवाइज चलती हैं और दो इसमें एंटी क्लॉकवाइज चलती है। गाइज इनको जो है जब भी आप Drone के लिए परचेज करें तो दुकानदार से या फिर जहां से भी आप परचेज करें वहां से पूछ जरूर लीजिएगा कि ए ए वाली है या बी बी वाली है, तो वो आपको बता देगा और वहां से ही आप इजीली इसको ले सकते हैं। अब नेक्स्ट कंपोनेंट देखते हैं गाइज। नेक्स्ट है गाइज हमारे पास यहाँ पे ESC। ESC क्या काम करती है गाइज, जो हमारी BLDC motor है उसकी स्पीड को जो है गाइज यही कंट्रोल करती है, कभी कम कभी ज़्यादा, जितनी भी स्पीड बढ़ानी है जितनी भी स्पीड घटानी है वो इसी के थ्रू की जाती है गाइज। कंट्रोलर से हम जो है कंट्रोल तो करते हैं, लेकिन मेन जो काम है वो ESC का ही होता है। तो ये भी गाइज लगानी उसमें ज़रूरी होती है, चार ये लगाई जाती है, जितनी हमारी मोटर्स होती हैं उतनी ही ये लगानी पड़ती है हमें।
चलिए गाइज नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में बात करते हैं। तो गाइज नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ पे फ्लाइट कंट्रोलर। तो गाइज यार ये हमारे Drone का एक तरह से ब्रेन बोल सकते हैं आप। इसी से ही गाइज हमारा जो Drone है वो फ्लाई करता है, हवा में जो है स्टेबल रहता है, वो इसी के थ्रू रहता है गाइज, क्योंकि इसमें जो है काफ़ी सारी सेटिंग्स करनी पड़ती हैं। पहले जब आप इसको नया खरीद के लाओगे तो इसमें जो है सेटिंग्स करनी पड़ती हैं इन बटन्स की मदद से, तो इसी से ही आपका जो Drone है वो ईजिली फ्लाई करता है। अगर आपकी इसकी सेटिंग बेकार हो गई है, गलत हो गई है, तो गाइज आपका जो Drone है वो फ्लाई बिल्कुल भी नहीं करने वाला है। तो गाइज ये जो है मेन होता है, इसको हम फ्लाइट कंट्रोलर यहाँ पे बोलते हैं। और चले गाइज नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में बात करते हैं आप। नेक्स्ट है गाइज हमारा यहाँ पे Transmitter एंड receiver. गाइज ये जो हमारा रिमोट है इसको हम बोलते हैं Transmitter, और जो ये नीचे रखा हुआ है छोटा सा जिसमें वायर्स वायर्स लगे हुए हैं इसको बोलते हैं गाइज हम receiver. गाइज इसी से ही आप जो है अपने Drone को फ्लाई करते हैं और इसी में ही जो है आपकी जो कनेक्टिविटी है वो इसी के थ्रू जो है यहाँ पे बनती है। तो गाइज ये भी मेन है हमारे Drone के लिए। चलिए गाइज नेक्स्ट कंपोनेंट की बात करते हैं। तो नेक्स्ट है गाइज हमारे पास यहाँ पे बैटरी। गाइस Drone की जो बैटरी है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है Drone के बैकअप के लिए कि आखिर Drone को कितना बैकअप मिलने वाला है, क्योंकि जो मोटर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो है पावर कंज्यूम करती हैं और साथ ही साथ गाइस आपकी जो बैटरी है वो लाइट वेट भी होनी चाहिए। तो गाइस यार यहाँ पे जो है बैटरी सबसे ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट होती है, तो इसके लिए अलग से बैटरी जो है मिलती है मार्केट के अंदर में, तो वो भी आप परचेज कर सकते हैं। और गाइस ये है हमारे पास यहाँ पे चार्जर जो कि इस बैटरी को यहाँ पे चार्ज करता है। ये जो है नॉर्मल से चार्ज नहीं होती है। तो ये थे गाइज काफ़ी सारे आज के Drone parts जो कि गाइज आपको जो है हमारी वेबसाइट के ऊपर कुछ दिनों बाद जो है आपको मिलने वाले हैं। तो गाइज यार अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कर लो क्योंकि जैसे ही हम जो है पार्ट्स Drone के लेके आएँ वैसे ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और सीधा आप जो है वहाँ से जाके परचेज भी कर लो, क्योंकि गाइज काफ़ी ज़्यादा महंगे पार्ट्स आते हैं इसके, लेकिन हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे इनको जो है काफ़ी कम प्राइस में देने के लिए, ठीक है। तो इसलिए गाइज हम आपको बोल रहे हैं आप सब्सक्राइब कर लो चैनल को और एक बार वेबसाइट को विजिट ज़रूर से कर लेना, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में गाइज फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को एक छोटा सा लाइक।